36 गड़ की प्राचीन भूमी में एक ऐसा युग था जब कल्चुरी वंश का शासन था। ये वंश अपनी शौर्य, संस्कृती और वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध था। चलिए इस गौरवशाली वंश की कहानी में आपको लिए चलते हैं। कल्चुरी वंश की स्थापना राजा को कल्ल द्वारा नौवियों शताब्दी में हुई थी। उन्होंने अपने शासन काल में 36 गड़ के एक बड़े हिस्से को अपने अधिकार में लिया। उनके राज्य का मुख्य केंद्र त्रिपूरी था जो आज के मध्य प्रदेश में स्थित हैं। कल्चुरी वंश ने अपने शौर्य से कई विजय प्राप्त की। उन्होंने अपने सामराज्य को विस्तार किया और 36 गड़ की भूमी को अपने शासन में शामिल किया। राजा लक्षमन राज और राजा को कल्ल के नेत्रित्व में वंश ने अपनी संस्कृत और कला को भी सम्रिध किया। कल्चुरी वंश का शासन काल कला और संस्कृति के क्षेत्र में एक स्वर्णिम युग था। इस काल के दौरान कई भव्य मंदिरों और मूर्तियों का निर्मान हुआ। खासकर रतनपुर और कवरधा के मंदिर इस वंश की वास्तु कला का उत अंस्कृतिक केंद्र में बदल दिया। उनके शासन काल में रतनपुर में कई मंदिर और महल बनाये गए। कल्चुरी वंश के शासन काल में 36 गड़ का समाज और अर्थ व्यवस्था भी प्रगति पर थी। उन्होंने व्यापार को प्रोचसाहित किया और किसानों को नई क पूप से सम्मान दिया। उनके शासन काल में धर्मों के अनुयाईयों को पूर्ण स्वतंत्रता मिली और उन्होंने अपने अपने धार्मिक स्थलों का निर्मान किया। कल्चुरी वंश का पतन आंतरिक संघर्षों और बाहरी आक्रमणों के कारण हुआ। हालां कि उनके योगदान और विरासत ने 36 घड की संस्कृती और इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान बना लिया। कल्चुरी वंश की गौरव गाठा आज भी 36 घड की धर्ती पर जीवित है। उनके द्वारा बनाये गए मंदिर, महल और संस्कृतिक धरोहरें आज भी उस युग की और सम्रद्धी की गवाही देती हैं। विर्तान्त इस प्रकार कल्चुरी वंश ने 36 घड की संस्कृती और इतिहास को सम्रद्ध किया और उनकी विरासत आज भी हमारे वीच जीवित है।